आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस एजुकेशनल वीडियो में। आज हम बात करेंगे trading indicators की। यूं तो हजारों trading इंडिकेटर अवेलेबल हैं, हमारे based on our trading experience ये तीन महत्वपूर्ण और जो बहुत इफेक्टिव हैं इंडिकेटर आपके लिए प्रस्तुत कर रहे हैं विद एग्जांपल्स, ताकि आपको समझाएं कि आप कैसे इनको बोथ शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म trading में यूज कर सकते हैं। अगर आप trading में इंटरेस्टेड हैं, पैसा कमाना चाहते हैं, तो ये इंडिकेटर आपके चार्ट पर जरूर होने चाहिए। आइए चलकर शुरुआत करते हैं। सबसे पहले अगर हम इंडिकेटर की बात करें तो इंडिकेटर से हमें क्या पता लगता है? इंडिकेटर हमारे को हेल्प करते हैं direction of the stock determine करने के लिए। चाहे आप एक इंडिविजुअल स्टॉक में ट्रेड करते हो या फिर आप इंडेक्स में ट्रेड करते हो या फिर आप करेंसी में ट्रेड करते हो, आपको डायरेक्शन का पता होना चाहिए। जब आप सही डायरेक्शन में ट्रेड करेंगे तो आपको प्रॉफिट अनलिमिटेड हो सकता है। इस बात का ध्यान रखिए। तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण चीज है कि मार्केट कब ऊपर जा रहा है और कब नीचे आ रहा है, ये आपको इंडिकेटर ही बता सकते हैं। और कब जाने की संभावना हो सकती है ऊपर और कब जाने की संभावना हो सकती है नीचे, ये भी सब इंडिकेटर बता सकते हैं, both intraday and day trading. अब अगर हम बात करें सबसे पहला indicator, one of our favourite indicator, alligator indicator. इसका क्या महत्व है आइए समझाते हैं। देखिए, मूविंग एवरेज सबको जानते हैं, ये एक सिंपल मूविंग एवरेज का कंबाइंड इफेक्ट है। आपके लिए प्रस्तुत है एचसीएल का शेयर। एचसीएल के शेयर में अगर आप देखें तो इसने जो लो बनाया था मार्च के टाइम पर, ये बना था 379 का। एलिगेटर इंडिकेटर को अगर आप सिंपल फॉलो करते तो एलिगेटर इंडिकेटर ने सबसे पहला इसका बाय लेवल बताया था 500 रुपए के आसपास। तो यहां से उसने बोल दिया था कि अब ये ऊपर जाएगा। अब देखिए, अगर किसी ने एलिगेटर इंडिकेटर को फॉलो करके इसको मेंटेन रखा 500 रुपए से, अभी देखिए ये भाव कितना चल रहा है, यहां तक आपको सेल करने की जरूरत नहीं थी। यहां पर सबसे पहला सेलिंग आया 829, 330 रुपए का प्रॉफिट मिला है आपको, 60% का प्रॉफिट सिर्फ एक इंडिकेटर को फॉलो करने के महत्व से। तो ये समझने की जरूरत है, ये शॉर्ट टर्म में भी काम करता है और साथ ही साथ में आपको लॉन्ग टर्म पोजिशनल ट्रेड में भी काम करता है। अभी फिर से इसने अप मूवमेंट शुरू कर दिया। अगर देखें यहां पर तो अप मूवमेंट आया है 850 से और अभी और ऊपर जाने की उम्मीद है इस इंडिकेटर के बेसिस पर। तो alligator indicator one of the favourite indicator. अब आपको सिर्फ कलर समझना है कि कहां पर बाय करना है और कहां पर सेल करना है। Red for selling, green for buying. जब भी तीनों इंडिकेटर के ऊपर है प्राइस वहां पर बाय करना है और तीनों इंडिकेटर के नीचे आ जाए तो वहां पर आप उसको सेल कर दीजिए। इस तरह से मोस्ट इफेक्टिव वे आप इसको यूज कर सकते हैं। जैसा हमने बताया, ये इंडिकेटर दोनों तीनों इंडिकेटर जो हम बात करेंगे ये इंट्राडे पोजीशन पे भी आपको काम करते हैं और साथ ही साथ में आप पोजिशनल ट्रेड जो कि लॉन्ग टर्म 3 महीने से ज्यादा की ट्रेड भी करना चाहते हैं तो भी आप इसमें बहुत सक्सेसफुल रहेंगे।
अब चलते हैं इंडिकेटर नंबर टू की तरफ। सेकंड इंडिकेटर है हमारा, जो आप कैश में भी trading करते हो, चाहे आप फ्यूचर एंड ऑप्शन में trading करते हो, सब में एप्लीकेबल होगा ये इंडिकेटर और बहुत इफेक्टिव है। जैसा हम हमेशा बोलते हैं, trading में भाव भगवान होता है, तो ये इंडिकेटर प्राइस से ही ड्राइव है, इसमें और कुछ नहीं, सिर्फ प्राइस को करते हैं। इसका हमारा कॉम्बिनेशन इंडिकेटर है आरएसआई विद सुपर ट्रेंड। आपने सुपर ट्रेंड बहुत यूज किया होगा, आरएसआई बहुत यूज किया होगा। अब जरा इफेक्ट देखिए आरएसआई और सुपर ट्रेंड का साथ में कंबाइन होने के बाद क्या रिजल्ट आता है, ये चार्ट पर देखते हैं। तो अब हम बात कर रहे हैं यहां पर Wipro की। तो देखिए Wipro का चार्ट, एक Wipro is one of the favourite trading indicator. तो अगर आप सिंपल सुपर ट्रेंड के बेसिस पर देखें तो सुपर ट्रेंड ने यहां पर बाय सिग्नल जनरेट किया है 200 के आसपास। तो 200 के आसपास से, और आरएसआई भी रीजनेबल लेवल पर है, आप रखिए इसको अपने पास मेंटेन कंटिन्यूअसली रखिए, जहां पर आरएसआई ओवरबोर्ड जोन में आ जाए और ये इसकी डिस्टेंस जो है आरएसआई के जो आपका सुपर ट्रेंड से बहुत दूर हो जाए, वहां पर आपको प्रॉफिट बुक करना है। ये चीज खास समझिए, इस लेवल को देखिए, यहां पर आरएसआई की वैल्यू ऑलमोस्ट 85 हो गई है, तो ये बहुत ज्यादा ओवरबोर्ड जोन में आ गया है। तो आपको यहां पर अपना कुछ प्रॉफिट बुक जरूर कर लेना है, क्योंकि डिस्टेंस देखिए आरएसआई के साथ में 337 वर्सेस 378, तो ये रिट्रेस करेगा ही करेगा। लोग बाग इसका इंतजार करते हैं कि कब हमारे को सेल सिग्नल मिले, पर देखिए दोस्तों जहां सेल सिग्नल मिला वहां पर 337 प्राइस हो गया था और यहां पर इसका आपको प्रॉफिट मिला 380। और जो trading होती है उसमें मार्जिन बहुत फर्क पड़ता है, क्योंकि आप लिवरेज लेके काम करते हैं। 50 रुपए बहुत बड़ी कीमत होती है trading में, जब आपको सही पता लग जाए कि कहां पर आपको सेल करना है या कहां पर आपको प्रॉफिट बुकिंग करनी है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इंडिकेटर है जो आपको हमारे हिसाब से अपने चार्ट पे रहना चाहिए। और आप कंफ्यूज मत होइए कि मैं नॉर्थ ईस्ट में जाऊं, north east north north east में जाऊं, नॉर्थ ईस्ट ईस्ट नॉर्थ में जाऊं, ये सब कंफ्यूजन की बात छोड़िए। सिंपल दो इंडिकेटर लगाइए, बाय करना है जब सुपर ट्रेंड के ऊपर है, सेल करना है जब सुपर ट्रेंड के नीचे है। प्रॉफिट बुक कब करनी है? जब आरएसआई ओवरबोर्ड जोन में आ जाए और आपका डिस्टेंस सुपर ट्रेंड से बढ़ जाए। अगर इंफॉर्मेशन अच्छी लगी होगी तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। प्रॉफिट बुकिंग भी बहुत लाजमी चीज है दोस्तों, time to time profit book करना चाहिए, स्पेशली ट्रेडर्स को। जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं उनको कोई दिक्कत नहीं, वो 10 साल बाद देखेंगे क्या हुई है वेल्थ। पर अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं, 3 महीने के काम करते हैं, तो प्रॉफिट अपने घर पे लेके आते रहिए। वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक बटन जरूर दबाना दोस्तों, 1000 प्लस लाइक होने चाहिए इसमें, तभी हम आगे आपको और एजुकेशन वीडियो के लिए बनाने की कोशिश करेंगे। अब तीसरे इंडिकेटर की बात करते हैं, जो थर्ड इंडिकेटर है हमारा। और हमेशा ध्यान रखिए दोस्तों, जब भी आपका trading प्लान हो उसको मॉनिटर कीजिए, और जब भी आपका टारगेट हो अचीव करके close your bags and book your profit. तो इस बात का ध्यान रखिए, अपने प्लान पर रहिए। और तीसरा जो हमारा one of the key favourite indicator है बुलियंजर बैंड। अब बुलिंजर बैंड के बारे में थोड़े से लोगों को कंफ्यूजन रहता है, इसलिए हम इसको एग्जांपल के साथ आपको बताने की कोशिश करते हैं। और this is one of our favourite indicator. हम बात करेंगे यहां पर Future Retail शेयर की। अब देखिए, आपको शायद पता हो या ना पता हो, हम आपको समझाना चाहते हैं। चार्ट पर सब कुछ दिखाई देता है।
जब इसकी डील अनाउंस की गई थी अगस्त 31 तारीख को, तो देखिए 31 तारीख को इसका भाव जो था यहां पर खुलते के साथ ही ऊपर चला गया था। यहां पर खुला 151 पे और ये भाव गया 162। बहुत लोगों ने यहां पर खरीदा है और साथ में बड़ी ज्यादा क्वांटिटी में खरीदा। तो, तो पहले दो चीज बताना चाहेंगे दोस्तों, मार्केट कैप के हिसाब से आपको इन्वेस्टमेंट करना है। अगर लार्ज कैप है अप टू 10%, मिड कैप है अप टू 5% और अगर स्मॉल कैप है अप टू 2% आपकी इन्वेस्टमेंट कैपिटल से ज्यादा इन्वेस्ट मत कीजिए। और अगर भाव बुलिंजर बैंड के बाहर है तो वहां पर तो खरीदिए ही मत। देखिए दोस्तों, जिन लोगों ने यहां पर खरीदा होगा वो अभी फंसे हुए हैं स्टॉक में। यहां पर कमेंट में बताइएगा जरूर कि आपने हमारी सलाह के हिसाब से 95 और 105 के बीच में खरीदा था या फिर आप हमारे चैनल से बाद में जुड़े थे और आप लोग यहां पर खरीदे गए थे। तो देखिए ये इंडिकेटर बहुत इंपॉर्टेंट है, कहां पर नहीं खरीदना है। खरीदना सब बता सकते हैं पर यह भी ध्यान रखना है कहां पर नहीं खरीदना है। इसको देखेंगे तो देखिए ये 150 के ऊपर बहुत लोगों ने खरीदा, 165 के आसपास बहुत लोगों ने खरीदा है, पर आपका बुलिंजर बैंड कह रहा है यहां पर बहुत ज्यादा एक्टिविटी हो चुकी है, थोड़ा अवॉइड करो अभी खरीदने के लिए। तो यहां से आपने नहीं खरीदना था, आपको अगर खरीदना था जैसे हमने अपना खरीदा हुआ है 95, 105 एंड 115, ये तीन लेवल पर हमने अपने यहां पर शेयर खरीदे हैं, हमने कोई भी शेयर यहां पर नहीं खरीदा है। उसके बाद में हमने दोबारा शेयर खरीदा था 80 के आसपास, 78 के आसपास, हमारा एवरेज अभी 97 है Future Retail का and we are still holding. हमारी एक्सपेक्टेशन है ये आने वाले समय में 170 का टारगेट आएगा जब ये डील अप्रूवल हो जाएगी। SEBI का अप्रूवल इज इन प्रोग्रेस यहां पर। तो ये एक छोटा सा आपको बुलिंजर बैंड का एग्जांपल बताना चाहते थे। और बुलिंजर बैंड में एक होता है कंसोलिडेशन जोन। देखिए ये बैंड बहुत नैरो हो गया है और जैसे ही बैंड ने काफी टाइम स्पेंड किया नीचे की तरफ और उसके ऊपर निकलना शुरू हुआ, ये यहां पर बहुत अच्छी बाइंग सिग्नल दी है इसने। और देखिए 70 के आसपास आप खरीद के रखें तो बहुत बढ़िया लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा टारगेट था बुलिंजर बैंड के बेसिस पर। देखिए दोस्तों, trading में हमेशा रिस्क है, आपको रिस्क मैनेज करना है पोर्टफोलियो मैनेजमेंट की तरफ से, जैसा हमने बताया उस हिसाब से एलोकेशन कीजिए, उससे आपका रिस्क मैनेज होगा। Please consult your financial adviser before investing in trading. अब अगर हम बात करें, आपको अपनी मिस्टेक होंगी कैरियर में, पर उन मिस्टेक्स को नजरअंदाज नहीं करना है, उनको लिख के रखिए और देखिए रिपीटिवली कि आपको उन मिस्टेक से क्या लेसन लर्न हुए हैं, तभी आप आगे बढ़ पाएंगे। हम लोग निफ्टी और बैंक निफ्टी की एक्टिव इंटरडे सर्विस प्रोवाइड करते हैं। अगर आपको ये सर्विस चाहिए आठ थाउजेंड रुपीज पर मंथ के चार्जेस पर आपको सर्विस मिल सकती है। आपका दिन मंगलमय हो। चार वीडियो प्रस्तुत है। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।